Hello friends, how are you all? Today I am going to tell about plants. आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को plants के बारे में बताने जा रही हूँ। तो आइए सबसे पहले हम ये जानते हैं कि plants क्या होते हैं। There are many plants around us. हमारे आसपास अनेकों प्लांट होते हैं। Some plants are big and some are small. इनमें कुछ प्लांट बहुत बड़े होते हैं और कुछ छोटे साइज के होते हैं। Some bear fruits and some bear flowers. कुछ प्लांट फ्रूट बियर करते हैं तो कुछ प्लांट फ्लावर्स बियर करते हैं। Plants are our green friend. Plant हमारे क्या होते हैं? ग्रीन फ्रेंड्स होते हैं। They give us many things such as flowers and fruits. वे हमें अनेकों चीज़ देते हैं जैसे कि fruits, flowers. Plants need sunlight, water, soil to grow. Plant को ग्रो करने के लिए या फिर प्लांट को बढ़ने के लिए सनलाइट, धूप, वाटर मीन्स पानी एंड सॉइल मतलब मिट्टी की ज़रूरत होती है। Let us learn more about plant. आइए आज के इस वीडियो में हम लोग प्लांट के बारे में और भी कुछ जानें। सबसे पहले हम ये जानते हैं Typesofplants. प्लांट के कितने टाइप्स होते हैं। तो Trees, plants के मेन फाइव टाइप्स होते हैं। Trees, shrubs, herbs, climbers and creepers, ये प्लांट के टाइप्स हैं। अब हम इन टाइप्स को अलग-अलग अच्छे से समझते हैं। सबसे पहला हमारा है trees. Trees are big plants. Trees क्या होते हैं? बिग साइज यानी बड़े साइज के प्लांट होते हैं। They are tall and strong. ये काफ़ी मजबूत होते हैं और लंबे होते हैं। They have a thick and woody stem called trunk. इनके पास बहुत मोटे और लकड़ी के समान तने होते हैं, स्टेम होते हैं, जिनको हम ट्रंक कहते हैं। For example mango, coconut, banyan, pine, ये सारे ट्री के एग्जाम्पल हैं। अब नेक्स्ट हम आते हैं shrubs. Shrubs are small and bushy plant. Shrubs जो होते हैं ये ट्री से छोटे साइज के होते हैं और बूसी मतलब झाड़ीनुमा प्लांट होते हैं। They have thin and woody stem. इसके स्टेम थीन होते हैं, पतले होते हैं और Trees के तरह ही वुडी होते हैं, मतलब लकड़ी के होते हैं। For example rose, jasmine, ये सारे Shrubs के एग्जाम्पल हैं। जैसा कि आप पिक्चर में देख रहे हो, इनके पौधे झाड़ीनुमा होते हैं और स्मॉल साइज के होते हैं। Some of these plant also have thorns. ऐसे प्लांट में थॉर्न्स मतलब कांटे भी पाए जाते हैं। अब नेक्स्ट हम आते हैं herbs. Herbs are very small and green plant. जैसा कि आप पिक्चर से देख रहे हो, Hurbs के प्लांट काफ़ी छोटे और ग्रीन होते हैं। They have very soft and green stem. ये काफ़ी, इनके जो स्टेम होते हैं काफ़ी सॉफ्ट होते हैं, मतलब वो हाथ से भी अगर आप ऐसे तोड़ना तोड़ तो उसे हम हाथ से भी इजीली तोड़ सकते हैं। एंड ग्रीन, और इनके स्टेम ग्रीन होते हैं। फॉर एग्जाम्पल तुलसी, जिस, जिसे हम अपने घर पे देखते हैं, mint, coriander, spinach. We eat many herbs. हम लोग बहुत सारे Hurbs को, Hurbs प्लांट को खाने में भी यूज करते हैं, जैसे कि कोरिएंडर, स्पिनाच, ये सब हम वेजिटेबल में खाने में यूज करते हैं। अब हम आते हैं climbers. Climbers are weak plants. They can not stand upright on their own. Climbers जो प्लांट होते हैं काफ़ी वीक होते हैं। They can not stand, ये अपने आप खुद से खड़े नहीं रह सकते, जैसा कि आप पिक्चर में देख रहे हो। They need support to grow. इनको ग्रो करने के लिए सपोर्ट की नीड होती है, मतलब ये किसी सहारे से ही ग्रो कर सकते हैं। इनके स्टेम काफ़ी वीक होते हैं। For example money plant, grape vine, जैसा कि आप पिक्चर में देख रहे हो मनी प्लांट, इनके स्टेम, ये प्लांट काफ़ी वीक है। इन्हें हम किसी रोप या किसी स्टिक के सहारे इनको ग्रो करने में हेल्प करता है। जैसा कि यहाँ ग्रेप वाइन में भी आपने देखा है कि इसमें सपोर्ट लगे हुए हैं जिससे ये प्रॉपर ग्रो कर रहा है। उसी तरह मनी प्लांट को भी रोप या स्टिक के सहारे इसे लगाते हैं जिससे ये प्रॉपर ग्रो करता है। तो Climbers प्लांट को ग्रो करने के लिए ऑलवेज सपोर्ट की नीड होती है। अब हम आते हैं creepers. Creepers are also weak plant. Climbers के ही तरह Creepers भी वीक प्लांट ही होते हैं, मतलब कमजोर ही होते हैं ये भी plant. They grow along with ground, ये ज़मीन के साथ ही ग्रो करते हैं। For example pumpkin, watermelon. Creepers plant जो होते हैं ये अलॉन्ग विथ ग्राउंड, मतलब इनके जो भी फल या फिर जो भी वेजिटेबल है ये मिट्टी में ही उपजते हैं और ये मिट्टी में ही पूरे फैल फैल कर ग्रो करते हैं। इन इसलिए इसे Creepers प्लांट बोला जाता है और ये they grow along with ground. ये ग्राउंड के ही साथ बढ़ते हैं। तो इस तरह आज के इस वीडियो में हमने plants के बारे में पढ़ा एंड typesofplants पढ़ा कि प्लांट के कितने टाइप्स होते हैं और उन सभी टाइप्स को हमने अलग-अलग एग्जाम्पल के साथ अच्छे से जाना और पढ़ा। तो आज के वीडियो में इतना ही। अब नेक्स्ट वीडियो में हम पढ़ेंगे पार्ट्स ऑफ प्लांट, प्लांट के कितने पार्ट्स होते हैं। आज के वीडियो में हमने टाइप्स पढ़ लिया, अब नेक्स्ट वीडियो में हम पढ़ेंगे पार्ट्स ऑफ प्लांट। ओके, तब तक के लिए बाय बाय।